क्वेश्चन नंबर 11 हमारे पास, find out the velocity of block B in a pulley block system as shown in figure. तो हमारे पास दो ब्लॉक्स दिए हुए हैं ए एंड बी, और एक पुल्ली देकर के रखी गई है। दोनों ही ब्लॉक्स एक स्ट्रिंग के सहारे जुड़े हुए हैं। हमें बोला गया है कि ए की जो वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड है इस डायरेक्शन में, तो इस वी की वेलोसिटी कितनी होगी वो हमें बतानी है। तो ये जो क्वेश्चन है वो स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट की क्वेश्चन है, स्ट्रिंग कांस्टेंट का क्वेश्चन है। स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट होता क्या है? किसी भी एक स्ट्रिंग के हर एक पॉइंट की जो वेलोसिटी होती है ना, स्ट्रिंग के अलोंग बराबर होती है, है ना। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, स्ट्रिंग पर कोई सा भी पॉइंट ले लीजिए, उसकी वेलोसिटी आप निकाल लीजिए स्ट्रिंग के अलोंग, है ना, स्ट्रिंग के अलोंग निकालिए, वो वाली वेलोसिटी जो होती है पूरे स्ट्रिंग पर कांस्टेंट होती है। यही क्या है, स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट है, उसी का हमें यहाँ पे यूज करना है। तो चलिए, हमें यहाँ पे वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड दे करके रखी गई है। हम मान लेते हैं कि बी की जो वेलोसिटी होगी वो कितनी हो जाएगी, वीबी हो जाएगी। तो क्या इस वीबी का कंपोनेंट हम तोड़ सकते हैं स्ट्रिंग के अलोंग? बिल्कुल तोड़ सकते हैं। तो ये कितना हो जाएगा, वीबी कॉस 37 हो जाएगा। चलिए अब इसका भी कंपोनेंट तोड़ लेते हैं। चलिए इसका भी मैंने कंपोनेंट तोड़ लिया, ये एंगल कितना हो जाएगा 53। तो स्ट्रिंग के अलोंग ए की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, वी ए जो कि 10 है, 10 कॉस 53 डिग्री। ठीक है, अब ये दोनों ही बराबर होना चाहिए, तो फ्रॉम स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट हम लिख सकते हैं, from string constraint 10 cos 53 degree, 10 cos 53 degree is equal to VB cos 37 is equal to VB cos 37, this is equal to 10 into 3 by 5 is equal to VB into 4 by 5। ये 5 से 5 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये VB की जो वैल्यू आ गई वो आपके पास आ गई 30 divided by 4, this is 15 by 2, ये कितना हो जाएगा 7.5 मीटर पर सेकेंड। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, 7.5 metre per second, option E, option A is the right answer. ठीक है।